नमस्कार दोस्तों, TechJay Tips चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों को भारत सरकार की Food Corporation of India में सरकारी भर्ती, परमानेंट भर्ती, Non Executive की आई हुई है, जोन वाइज निकली हुई भर्ती है दोस्तों। इसमें आप जो है वो ग्रेजुएशन लेवल पे आप देख सकते हैं फॉर्म, डिप्लोमा लेवल पे भी फॉर्म देख सकते हैं। तो आगे की सभी जानकारियों के लिए इस वीडियो का अंतिम तक बने रहे। आपको कंप्लीट information, notification की, आपको किस तरह से फॉर्म को भरना है, कब से स्टार्टिंग डेट है, इंपॉर्टेंट डेट से लेकर सभी चीज़ इस वीडियो पर मिल जाएगी। तो दोस्तों अंतिम तक इस वीडियो पे बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जय, आप देख रहे हैं TechJay Tips यूट्यूब चैनल। चलिए शुरू करते हैं और आपको सारा इन्फॉर्मेशन देते हैं। तो दोस्तों Food Corporation of India जो कि भारत सरकार की एक सरकारी कंपनी है, फूड सिक्योरिटी हमारे देश में इंश्योर करने का काम करती है दोस्तों। उसमें जो भर्ती निकली हुई है दोस्तों, बहुत ही अच्छी भर्ती निकली हुई है। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे Junior Engineer, Civil इंजीनियर की, Electrical Mechanical इंजीनियर की, Stenographer की है और असिस्टेंट जनरल मैनेजर की भी है, AG third grade accounts की भी है। और इसमें देख सकते हैं जोन वाइज यहाँ पे आप भर्ती देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे सभी अलग-अलग जोन वाइज है। तो आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे एजी का मतलब हो गया असिस्टेंट ग्रेड की भर्ती है। यहाँ पे आप जनरल कैटेगरी के भी फॉर्म निकली हुई है, एससी के भी फॉर्म निकली हुई है, एससी एसटी सभी की वैकेंसी आई हुई है दोस्तों। अब यहाँ पे आप मेडिकल कंडीशन भी देख सकते हैं कि फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या-क्या यहाँ पे मांगा गया है। तो जनरली सभी में जो है वो आपका मैंने नॉर्मल आपका हेल्थ होना चाहिए, ये उतनी भी मैंने आर्मी लेवल की इसमें मेडिकल नहीं होने वाली है। अब आते हैं हम लोग जो क्वालिफिकेशन चाहे मांगा गया है, जैसे Junior Engineer Civil इंजीनियरिंग के लिए आपका सिंपल सिंपल डिप्लोमा मांगा गया है दोस्तों सिविल इंजीनियरिंग। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर आप डिप्लोमा किए हुए हैं तो आपका एक साल का एक्सपीरियंस चाहिए, और अगर आप डिग्री किए हुए हैं तो केवल आप डिग्री से ही फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसी तरह सेम केस Electrical और Mechanical के लिए भी आप अगर डिग्री किए हुए हैं तो आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं है, और अगर आप डिप्लोमा किए हुए हैं तो आपको एक साल का एक्सपीरियंस का यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगा दोस्तों। अब आते हैं हम लोग Stenographer ग्रेड टू के लिए, जो कि पोस्ट कोड इसका सी है दोस्तों, और ग्रेजुएट डिग्री होना चाहिए। साथ ही आपका जो है वो फोर्टी वर्ड पर मिनट और अस्सी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में टाइपिंग होना चाहिए, और शॉर्ट हैंड का स्पीड जो होना चाहिए दोस्तों वो अस्सी वर्ड पर मिनट होना चाहिए, और इंग्लिश टाइपिंग का चालीस वर्ड पर मिनट होना चाहिए। अब आते हैं हम लोग जो AG III General का है, उसके लिए सिंपल और सिंपल जो है आपका ग्रेजुएशन मांगा गया है। साथ ही आपको कंप्यूटर नॉलेज में आपका प्रोफिशिएंसी माने कंप्यूटर नॉलेज अच्छा होना चाहिए। अब आते हैं हम लोग Account सेक्शन में, तो अकाउंट्स में भी आप देख सकते हैं कि आपको सिंपल और सिंपल जो है वो ग्रेजुएशन आपको कॉमर्स में मांगा गया है दोस्तों, और जनरल के लिए आप कोई भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन किए हैं तो आप भर सकते हैं, और अकाउंट्स के लिए आपको बैचलर ऑफ कॉमर्स होना चाहिए, साथ ही आपका कंप्यूटर का नॉलेज भी होना चाहिए। अब आते हैं दोस्तों Technical में, तो Technical में आप देख सकते हैं यहाँ पे BSc in agriculture from recognised university यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है। साथ ही अगर आपने बीएससी किया हुआ है ये सब सब्जेक्ट्स में जिसमें है zoology, biotechnology, biochemistry, microbiology, food service, food science, ये सब का जो है। और अगर आप इसके साथ ही आपका जो है कंप्यूटर का भी नॉलेज होना चाहिए। अब आते हैं हम लोग अगर AG III Depot में, तो यहाँ पे भी आपको जो है सिंपल और सिंपल ग्रेजुएशन का डिग्री मांगा गया है, साथ ही आपको कंप्यूटर का नॉलेज भी होना चाहिए। अब AG III Hindi में आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिंदी एक मेन सब्जेक्ट के रूप में होना चाहिए और उससे आपका जो है आपका माने डिग्री का सर्टिफिकेट माने ग्रेजुएशन का सब सर्टिफिकेट होना चाहिए। और साथ ही आप अगर सर्टिफिकेट या डिप्लोमा का कोर्स किए हुए हैं translation from English to Hindi, तो कम से कम एक साल का आपका होना चाहिए डिप्लोमा का सर्टिफिकेट। तो ये थी दोस्तों हिंदी के लिए पोस्ट। तो ये हो गए एजुकेशन क्वालिफिकेशन की दोस्तों। पोस्ट बहुत ही अच्छी निकली हुई है। आपको फॉर्म जो है वो केवल और केवल ऑनलाइन भरना है दोस्तों। और अब बात करते हैं आपका अगर रिजर्वेशन का, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एस सी एस टी के कैटेगरी को जो है वो पाँच साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है और ओबीसी के कैंडिडेट को यहाँ पे तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। साथ ही डिपार्टमेंटल के जो कैंडिडेट है वो भी भर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग अगर ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए, तो देखिए the selected candidates will have to submit OBC non creamy layer certificate issued on और आफ्टर एक चार दो हज़ार बाईस at the time of document verification. मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय ओबीसी का जो सर्टिफिकेट होना चाहिए दोस्तों एक चार दो हज़ार बाईस से पहले का ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, उसके बाद का बना हुआ सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए, यहाँ पे लिखा हुआ है ओबीसी के लिए। और ईडब्ल्यूएस के लिए ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट होना चाहिए। और यहाँ पे जैसे ईडब्ल्यूएस के कैटेगरी के लिए भी यहाँ पे एक चार दो हज़ार बाईस से लेकर इकतीस तीन दो हज़ार तेईस तक का यहाँ पे मैंने सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये हो गए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आप जैसा कि देख सकते हैं जो जो प्रोसेस था। अब आते हैं मेन कि एग्ज़ाम किस तरह से होगा दोस्तों। तो एग्ज़ाम जो है आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा, दो फेज में होगा, फेज वन और फेज टू। अब हम बात करते हैं सबसे पहला नंबर की फेज वन में किस तरह से एग्जाम होगा। तो फेज वन में दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज का एग्जाम होगा, फिर रीजनिंग एबिलिटी का होगा, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड मैथमेटिक्स का होगा, और साथ ही जनरल स्टडीज़ जिसमें आपका history, geography, economy, general science लगभग क्लास एट के लेवल तक का 20 क्वेश्चंस रहेंगे और 5 क्वेश्चन जो रहेंगे वो करंट अफेयर्स के रहेंगे। माने टोटल आप देख सकते हैं 100 क्वेश्चन रहेंगे, सभी सेक्शन में 25-25 क्वेश्चंस रहेंगे और 25 मार्क्स सब सेक्शन के 25-25 मार्क्स रहेंगे। माने टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के रहेंगे, जिसके लिए आपको टाइम बहुत कम दिया गया है, जैसे कि एक घंटा ही दिया गया है दोस्तों। अब आते हैं हम लोग फेज़ टू में। तो जो फेज़ वन में पास कर जाएंगे दोस्तों यहाँ पे उनका फेज़ टू एग्जामिनेशन होगा। फेज़ टू एग्जामिनेशन में हर सेक्शन का अलग अलग होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जेई के लिए पेपर वन और पेपर टू दोनों होगा, जेई Electrical Mechanical सभी के लिए, और साथ ही ग्रेड थ्री में जो है पेपर थ्री ओनली यहाँ पे होगा, अपने फ़ेज़ टू का एग्जाम नहीं होगा, जिसमें जो है वो स्किल टेस्ट लिया जाएगा टाइपिंग और शॉर्ट हैंड का। अब आते हैं AG III में जिस जो ग्रेजुएशन लेवल का जितने भी पोस्ट है उसमें आपका जैसे जनरल के लिए केवल पेपर वन का होगा और Account जो ग्रेज माने कॉमर्स लिए हुए स्टूडेंट कॉमर्स वाले फॉर्म भरेंगे वो पेपर वन और पेपर टू दोनों देंगे। और साथ ही जो Technical वाला पेपर होगा उसमें भी पेपर वन और पेपर टू दोनों होगा दोस्तों। और जो AG III Depot वाला है उसमें केवल और केवल पेपर वन होगा। और हम लोग देख सकते हैं AG III हिंदी में पेपर वन और पेपर टू दोनों पेपर्स होंगे। अब हम लोग बात करते हैं जैसे पेपर टू में क्या होगा, तो पेपर टू में देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है अब अब यहाँ पे दोस्तों आपको इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान में रखना है, paper one is common for post code A B D E F G and H, ये सभी पोस्ट के लिए पेपर वन जो है वो कॉमन रहेगा। और पेपर वन का टाइप यहाँ पे दे दिया गया है, 120 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, सभी एक नंबर के रहेंगे और यहाँ पे आपको डेढ़ घंटा का टाइम दिया जाएगा। और पोस्ट स्पेसिफिक जिसमें फेज टू पेपर होगा उसमें 60 क्वेश्चंस रहेंगे दोस्तों और सभी जो है दो मार्क्स के होंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देना है, पेपर थ्री, पेपर थ्री में भी आपका 120 एमसीक्यू के क्वेश्चंस रहेंगे, सभी एक एक नंबर के रहेंगे और यहाँ पे आपको टाइम दिया जाएगा डेढ़ घंटा का। नेगेटिव मार्किंग के लिए यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि candidate should note that there will be negative marking of one fourth of the marks, मतलब कि हम लोगों का यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग दिया, माने नेगेटिव मार्किंग का रहेगा दोस्तों। साथ ही इफ ए क्वेश्चन, अगर क्वेश्चन आप टिक नहीं करेंगे तो उसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा, अगर आप टिक करते हैं और आपका गलत हो जाता है तो नेगेटिव मार्किंग होगा। अब यहाँ पे जिनका कॉमन पेपर वन का एग्जाम होगा उसका सिलेबस देख लीजिए आप क्या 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 है। तो इसमें आप देख सकते हैं इंग्लिश लैंग्वेज के पच्चीस क्वेश्चन, रीजनिंग एबिलिटी के पच्चीस क्वेश्चन, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड के पच्चीस क्वेश्चन। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जितने भी जनरल स्टडीज़ जो रहेंगे, जैसे आपका हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमी के पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे। साथ ही जनरल साइंस के आपके जो है दस क्वेश्चन रहेंगे, करंट अफेयर के पाँच और कंप्यूटर अवेयरनेस के पाँच, टोटल पैंतालीस क्वेश्चन रहेंगे। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में ये क्वेश्चन पेपर्स रहेंगे। और यहाँ पे सेक्शन वाइज जो है टाइम भी दिया हुआ है, जैसे इंग्लिश लैंग्वेज के लिए बीस मिनट, रीजनिंग के लिए बीस मिनट, तो इस तरह से आपका एग्जाम होगा। टोटल नब्बे मिनट का आपका एग्जाम होगा एक सौ बीस क्वेश्चंस के। ये होंगे पेपर टू। पेपर टू का भी आप देख सकते हैं, मैं पहले ही बता चुका हूँ। पेपर टू में आपका जो है जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसका स्पेसिफिक क्वेश्चंस होगा, जो कि मैं आगे बता दिया हूँ। बाकी आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके मुझे बता सकते हैं दोस्तों। तो ये थी एक बहुत ही ज़रूरी जानकारी। अब आते हैं हम लोग पेपर थ्री में। पेपर थ्री में देख सकते हैं यहाँ पे पेपर थ्री जो स्पेशली है केवल Stenographer ग्रेड टू के लिए है। इसमें क्या रहेगा तो general English, general awareness, general intelligence और कंप्यूटर अवेयरनेस के क्वेश्चंस रहेंगे।
दोस्तों अब हम आते हैं पेमेंट ऑफ फीस के लिए। तो देखिए यहाँ पे पेमेंट जो है वो पाँच सौ रुपया रखा गया है केवल ओबीसी और जनरल और ईडब्ल्यूएस के कैंडिडेट्स के लिए। बाकी सभी के लिए, साथ ही वोमेन कैंडिडेट्स के लिए भी फ़ी जो है वो एग्जाम टाइम उन्हें पैसा नहीं देने का ज़रूरत है फॉर्म भरने के लिए। अब आते हैं दोस्तों आपका इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। तो फॉर्म भरने का स्टार्टिंग डेट है वो छः सितंबर 2022 से फॉर्म भरने का स्टार्टिंग डेट है और लास्ट डेट जो है वो पाँच अक्टूबर 2022 लास्ट डेट रखा गया है। अब एग्ज़ाम कब होगा? तो एग्ज़ाम का देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि जनवरी 2023 के आसपास इसका एग्ज़ाम होगा दोस्तों। तो और एडमिट कार्ड जो है वो एग्ज़ाम से 10 दिन पहले आप लोगों को दे दिया जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह का माने आपका सर्टिफिकेट का फॉर्मेट होना चाहिए। तो दोस्तों ये थी बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारियाँ। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं, उस कमेंट के जवाब मैं देने का पूरा कोशिश करूँगा। अपना बहुमूल्य समय देने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।